So hello guys, welcome back to our channel. So आपने वीडियो के टाइटल में देख ही लिया होगा कि इस लेक्चर के अंदर हम क्या करने वाले हैं। जो Raoult's law for non volatile solute है और relative lowering in vapour pressure, हम उसके कुछ क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो मैंने आपको लास्ट क्लास में कराया था, जो आपको मैंने लास्ट लेक्चर के अंदर कराया था। ठीक है, तो उसके बेस पे हम क्या करेंगे, आज क्वेश्चंस करेंगे। फाइव टू सिक्स क्वेश्चंस हम इस क्लास के अंदर डिस्कस करेंगे। फिर मैं आपको एक डीपीपी दूंगा, वो डीपीपी आपने सॉल्व करनी है। क्लियर? उसका डीपीपी का आपको सोल्यूशन भी मिल जाएगा। ओके, देखो जब लास्ट लेक्चर हमने किया था Raoult's law for non volatile solute, तो वहाँ पे हमने बहुत सारे फॉर्मूलाज किए थे। मैंने आपको बताया था कि हाँ ये फॉर्मूला यहाँ यूज़ करना है, ये फॉर्मूला यहाँ पे यूज़ नहीं करना। आपको ठीक है, आपको समझ आ गया होगा, बट अभी हमने उसको अप्लाई नहीं किया, अभी हमने उसका एप्लीकेशन नहीं किया। हमें समझ तो आ गया कि कौन सा फॉर्मूला कहाँ यूज़ करना है, बट जब हम क्वेश्चंस करेंगे तब तभी हमारी क्या होगी, सही एप्लीकेशन होगी, तभी हमें सही अप्लाई करना आएगा, हमें फॉर्मूला को यूज़ करना आएगा। ठीक है, तो इस लेक्चर के अंदर हम यही करने वाले हैं कि हम पहले तो हम क्या करेंगे, अपने सारे फॉर्मूलाज लिखेंगे। आपने भी यही करना है, जब भी आप डीपीपी सॉल्व करोगे पहले जितने भी इस टॉपिक के फॉर्मूलाज हैं सारे लिखने हैं आपने, आपको सारे एक बार लिख लोगे दोबारा आपको अपने आप लर्न हो जाएंगे वो। क्लियर? और जो इसके क्वेश्चंस हैं, क्वेश्चंस में आपको देखना है कि हमें क्या गिवन है, पहले गिवन लिखना है। ऑब्वियसली हम कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करते हैं न्यूमेरिकल फिजिकल केमिस्ट्री का, तो सबसे पहले हमें यही लिखना होता है कि हमें क्या क्या गिवन है, ठीक है, और हमें क्या निकालना है, उसके अकॉर्डिंग फिर हमें फॉर्मूलाज का यूज़ करना है। ओके, तो सबसे पहले हम फॉर्मूलाज लिखेंगे कि जितने भी हमने लास्ट क्लास के अंदर फॉर्मूला करे हैं, फॉर्मूलाज लिखेंगे सारे, फिर हम उसके बाद उसके क्वेश्चंस करेंगे। देखो जो सबसे फर्स्ट फॉर्मूला हमने किया था, फर्स्ट फॉर्मूला क्या था, सबसे फर्स्ट फॉर्मूला था हमने Raoult's law के बेस पे किया था। Raoult's law के बेस पे क्या था कि जो हमारा पीएस है, vapour pressure of solution, जो हमारा vapour pressure है सॉल्यूशन का, वो किसके इक्वल है, mole fraction of solvent into vapour pressure of pure liquid या फिर प्योर सॉल्वेंट। सबसे फर्स्ट फॉर्मूला हमने ये किया था कि vapour pressure ऑफ, हमने पहले लिखा था इसको सॉल्वेंट के इक्वल लिखा था कि vapour pressure of solvent in solution is equal to mole fraction of solvent in solution multiplied by vapour pressure in pure state. ठीक है, फिर हमने बाद में देखा कि जो सॉल्यूशन का प्रेशर है वो किसकी वजह से है, ऑब्वियसली सॉल्वेंट की वजह से है। क्यों? क्योंकि सॉल्यूट तो कैसा है, नॉन वोलेटाइल है। ठीक है, तो फिर हमने वहां पे जो जो सॉल्वेंट की टर्म है, सॉल्वेंट की टर्म को सॉल्यूशन से क्या कर दिया था, उसको रिप्लेस कर दिया था। तो सबसे फर्स्ट फॉर्मूला हमारा ये बनता है। क्लियर? तो सबसे फर्स्ट फॉर्मूला ये हो गया। सेकंड फॉर्मूला मैं लिख रहा हूँ। सेकंड फॉर्मूला क्या था हमारा, सेकंड फॉर्मूला था हमारा P naught minus P S upon P naught, P naught minus P S by P naught. P naught minus P S को क्या बोला था मैंने, लोवरिंग इन vapour pressure, कि कितना vapour pressure कम हो गया है। ऑब्वियसली पी नोट ज्यादा होगा सॉल्वेंट का और सॉल्यूशन का क्या होगा, कम होगा। दोनों को सब्ट्रैक्ट करोगे वैल्यू क्या आएगी, पॉजिटिव आएगी, ठीक है ना, और अपॉन में पी नोट।
So P naught minus P S को तो बोलते हैं हम लोवरिंग इन vapour pressure, और अगर पूरी टर्म की बात करें, पूरी टर्म को हम बोलते हैं relative lowering in vapour pressure. कि क्या करें हम, रिलेट कर रहे हैं, किससे रिलेट कर रहे हैं? इनिशियली जो था, इनिशियली क्या था, सॉल्वेंट था। इनिशियली क्या था, सॉल्वेंट था। क्लियर। और ये किसके इक्वल आया था, ये इक्वल आया था हमारा x2 के इक्वल। किसके इक्वल आया था ये, x2। x2 क्या है, x2 है mole fraction of solute. x2 क्या है, मोल फ्रैक्शन ऑफ solute. मैंने बताया था ना, 1 stands for solvent and 2 for solute. तो x2 क्या आ गया हमारा, सॉल्यूट आ गया। क्लियर। ओके, x2 को हम ये भी लिख सकते हैं P naught minus P S upon P naught. X2 को हम ये भी लिख सकते हैं कि N two upon N one plus N two. Obviously हम x2 को, अ, जो मोल फ्रैक्शन है, मोल फ्रैक्शन सॉल्यूट का क्या आएगा, number of moles of solute upon में टोटल नंबर ऑफ मोल्स, ठीक है ना। तो ये फॉर्मूला हमारा फिर ये बन जाएगा, ठीक है। फिर इसके अंदर मैंने क्या किया था कि, कि ये किया था कि अगर हमारा सोल्यूशन क्या हो, अगर हमारा डाइल्यूट सोल्यूशन हो, फॉर डाइल्यूट सोल्यूशन, मैंने कहा था कि अगर हमारा सोल्यूशन डाइल्यूट हो तो हम क्या करेंगे, जो ये N2 की टर्म है ना, ये N2 है, ये इस N2 को क्या कर देंगे हम, इस N2 को हम नेग्लेक्ट कर देंगे। तो हमारा फोर्थ फॉर्मूला यहाँ से ये बन जाएगा P naught minus P S upon P naught is equal to N two upon में N one, N two upon में एन वन। तब हमारा फॉर्मूला ये बन जाएगा। अगर हमारा सोल्यूशन डाइल्यूट है तब हम एन टू क्या कर देंगे, एन टू को नेग्लेक्ट कर देंगे, एन टू को फिर क्योंकि, अ, एन टू की वैल्यू बहुत कम होगी ना, तो डिनोमिनेटर के अंदर हम उसको नेग्लेक्ट कर देंगे कैलकुलेशन को इजी करने के लिए। क्लियर। तब हमारा फॉर्मूला फिर ये बन जाएगा। अब देखो इसमें आप अपने आप, अ, चेंजेस भी कर सकते हो। आप जो, अ, नंबर ऑफ मोल्स है, नंबर ऑफ मोल्स को आप गिवन मास, मोलर मास, ये सारा कुछ आप इसके अंदर पुट कर सकते हो, ठीक है। तो मैं वो नहीं लिख रहा। तो ये हमारा फोर्थ फॉर्मूला हो गया। नेक्स्ट अगर मैं फिफ्थ फॉर्मूला की बात करूं, फिफ्थ फॉर्मूला क्या किया था हमने, देखो मैंने कहा था कि अगर आपको, अगर क्या करना है, अगर आपको नेग्लेक्ट भी नहीं करना और आपको कैलकुलेशन भी क्या करनी है, इजी करनी है। अगर आपको नेग्लेक्ट भी नहीं करना और आपको कैलकुलेशन भी क्या करनी है, इजी करनी है, तब हमारा फॉर्मूला क्या आया था, P naught minus P S upon P S. यही फर्क है बस इसमें, यहाँ P naught minus P S by P naught है, ये P naught minus P S by P S है। और मैंने आपको बताया था, स्पेशल नोट लिखवाया था कि ये हमारा relative lowering in vapour pressure नहीं है, वो तो ये है, ठीक है। सो ये किसके इक्वल आया था, ये इक्वल आया था हमारा N two upon N one के। ये हमारा किसके इक्वल आ गया था, N two upon N one के, ठीक है। तो हमारा फॉर्मूला इसके जैसा ही है, बट यहाँ पे हमने नेग्लेक्ट किया है एक टर्म को, यहाँ पे बिना नेग्लेक्ट किए हमारा फॉर्मूला ये बन गया। मैंने बताया था हर जगह फॉर्मूला ये लगा सकते हो, एक जगह नहीं लगा सकते अगर हमें relative lowering in vapour pressure को कैलकुलेट करना है, वो हम क्वेश्चंस करेंगे देख लेंगे, ठीक है। और नेक्स्ट जो हमारा जो सिक्स फॉर्मूला है वो इससे ही निकाल दो। आ, मैं मोलालिटी की टर्म्स में लिख रहा हूँ, मोलैलिटी इनटू में molar mass of solvent upon में थाउजेंड, मोलैलिटी इनटू में molar mass of solvent upon में थाउजेंड, ठीक है। तब हमारा फॉर्मूला ये बन जाएगा। अब मैं देखो आगे नहीं लिख रहा इसको कि एन टू क्या होता है, given mass by molar mass, वो नहीं लिख रहा मैं, ठीक है। वो उसके अकॉर्डिंग हम क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग कर लेंगे। मैं मेजर फॉर्मूलाज लिख रहा हूँ जो हमें यूज करने हैं, ठीक है। थोड़ा बहुत चेंजेस तो हमें, हमें करने पड़ेंगे अपने आप ही, ठीक है। जो गिवन है क्या निकालना है उसके अकॉर्डिंग, क्लियर। तो ये इन छह फॉर्मूलों से हमारा काम चल जाएगा। है तो सारे आपस में रिलेट ही है, मैंने आपको लास्ट लेक्चर में सही से इसको एक्सप्लेन भी किया हुआ है। तो जिस बच्चे ने लास्ट, लास्ट वीडियो नहीं देखी है, सबसे पहले वो वीडियो दे-, जाके देखो, क्योंकि तभी आपको अगर फॉर्मूले आते हैं, फॉर्मूले आपको ड्राइव करने आते हैं, तो अगर आप फॉर्मूला भूल भी जाओ तब भी आपको फॉर्मूला क्या रहेगा, याद रहेगा। बाकी मैंने आपको रिलेट तो कराई दिया है कि P naught minus P S lowering in vapour pressure कितना कम हुआ, पी नोट से कंपेयर करोगे तो क्या आ गया, रिलेटिव लोवरिंग, ये रिलेटिव लोवरिंग नहीं है, ठीक है, ओके। तो क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं फिर अपने। ओके, तो ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है। फर्स्ट क्वेश्चन हमें क्या गिवन है, find the vapour pressure of one molal glucose. देखो जो जो हमें गिवन है साथ साथ लिखना है, हमें क्या करना है, find the vapour pressure of one molal glucose solution. हमें सॉल्यूशन का vapour pressure निकालना है, तो हमें पी एस कैलकुलेट करना है, ठीक है। वन मोलल, वन मोलल का मतलब है कि जो मोलैलिटी है वो कितनी है, वन है। At 25 degree Celsius given vapour pressure of pure H two O at 25 degree Celsius is this. मतलब हमें प्योर एच टू का गिवन है, मतलब हमें प्योर सॉल्वेंट का गिवन है, ठीक है। कितना है वो, 40 मिलीमीटर ऑफ मरकरी, ठीक है, ये गिवन है। और हमें क्या करना है, vapour pressure of solution को कैलकुलेट करना है, ठीक है। अब देखो ये हमारे फॉर्मूलाज हैं सारे, हमें क्या गिवन है, हमें मोलैलिटी गिवन है। तो एक तो आप फॉर्मूले का इसका यूज कर सकते हो डायरेक्ट, हमें मोलैलिटी गिवन है, मोलर मास, अ, सॉल्वेंट का हम पता है थाउजेंड यहाँ पुट करोगे, ये भी गिवन है, तो यहाँ से क्या निकल जाएगा, पीएस निकल जाएगा, vapour pressure of solution निकल जाएगा, ठीक है। बट इस फॉर्मूला में थोड़ी सी आपको कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पे पीएस है, यहाँ पे पीएस मल्टीप्लाई होगा, थोड़ा सा आपको करना पड़ेगा, वरना आप इस फॉर्मूले का भी यहाँ पर यूज कर सकते हो। ये फॉर्मूला क्या है हमारा, फॉर्मूला है हमारा P S is equal to X one into में पी नोट। ये वाला फॉर्मूला है P S is equal to X one into P naught. जब कभी आपको vapour pressure solution का निकालना है, ट्राई करो कि आप इसी फॉर्मूला से कर लो, क्योंकि बिल्कुल सिंपल फॉर्मूला है और आपको डायरेक्ट वैल्यू पुट करके आंसर आ जाता है इसमें, ठीक है। तो अगर कभी भी vapour pressure solution का निकालना है तो ट्राई करो इसी फॉर्मूले का यूज करने की, ठीक है, क्योंकि हम बाकी फॉर्मूलाज के चक्कर में इस फॉर्मूला को भूल जाते हैं, क्योंकि ये फॉर्मूला, अ, छोटा सा है और स्टार्टिंग में सबसे पहले यही पढ़ा था हमने, ठीक है। तो इस फॉर्मूले से भी काफी क्वेश्चन सॉल्व होते हैं। देखो पी नोट गिवन है, डायरेक्ट गिवन है, एक्स वन निकालना है। अब एक्स वन क्या है, मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्वेंट है। एक्स वन क्या है, मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्वेंट, ठीक है। देखो हमें क्या गिवन है, हमें मोलैलिटी गिवन है, और मोलैलिटी होता क्या है, number of moles of solute upon weight of solvent, uh, केजी के अंदर। वेट ऑफ सॉल्वेंट किसमें होगा, केजी के अंदर होगा, ठीक है, ओके। अब देखो मोलैलिटी तो कितनी गिवन है, मोलैलिटी हमें गिवन है वन, मोलैलिटी कितनी गिवन है, मोलैलिटी हमें गिवन है वन। तो मैंने लेट कर लिया कि लेट जो वेट ऑफ सॉल्वेंट है ना वो कितना है, वन के जी है। मैंने लेट कर लिया कि जो वेट ऑफ सॉल्वेंट है वो कितना है हमारा, वन के जी है, ठीक है। अब देखो मोलैलिटी में वन पुट करूंगा, वेट ऑफ सॉल्वेंट को मैं वन के जी पुट करूंगा, तो number of moles of solute कितने आ जाएंगे, वन आ जाएंगे। Number of moles of solute कितना आएगा वो वन आ जाएगा वो, ठीक है, ओके। अब देखो number of moles of solute तो निकल गए, अब मेरे को किसको निकालना है, number of moles of solvent के निकालने हैं, ठीक है, ओके। अब आप क्या करोगे यहाँ पे देखो हमें वेट गिवन है, वेट कितना है, वन के जी है, तो मैं वेट को, अ, थाउजेंड ग्राम लिख सकता हूँ। और मोलर मास कितना गिवन है मेरे को, अ, सॉल्वेंट का, सॉल्वेंट क्या है, वाटर है, तो वाटर का मोलर मास कितना आएगा, एटीन आएगा, कि एच टू है ना, एच टू का, अ, टू प्लस सिक्सटीन कितना आएगा, एटीन आएगा ना, तो मोलर मास कितना आ गया, एटीन आ गया। So number of mole solvent के कितने निकलेंगे, अ, वेट अपॉन में मोलर मास, वेट कितना है थाउजेंड और, अ, मोलर मास कितना है एटीन, तो कितना आएगा यहाँ से फिफ्टी फाइव पॉइंट फाइव फाइव आ जाएगा, फिफ्टी फाइव पॉइंट फाइव फाइव आएगा आप यहाँ, ठीक है, ओके। तो हमारा जो फॉर्मूला है, फॉर्मूला क्या है, P S is equal to X one कैसे लिखेंगे, एन वन अपॉन में N one plus N two into में पी नोट, वैल्यू पुट कर दो सारी। एन वन क्या हो गया हमारा, एन वन अभी निकाला है fifty five point five five upon में fifty five point five five plus N two कितना है, वन है वो, इन टू में पी नोट कितना है, पी नोट है हमारा फोर्टी, ठीक है। सो यहाँ से कितना आएगा fifty five point five five upon में fifty six point five five into में फोर्टी, ठीक है। सो इसको सोल्व कर लेना, सोल्व करके मैं आपको वैल्यू बता देता हूँ कि थर्टी नाइन पॉइंट थ्री के अप्रोक्स आएगा ये, थर्टी नाइन पॉइंट थ्री यूनिट तो यही रहेगी मिलीमीटर मरकरी, ठीक है। तो जो vapour pressure है सॉल्यूशन का कितना आया वो thirty nine point three millimetre of mercury आ गया, thirty nine point three millimetre of mercury, ठीक है। तो मैं वही बोल रहा हूँ कि आप इस फॉर्मूले से भी कर सकते हो, आपने इस फॉर्मूले से किया ये भी, आ, ठीक है, ठीक है। तो देख लेना इस फॉर्मूले से करके यहाँ मोलैलिटी पुट कर लेना और ये पुट करके सारी पीएस की क्या आ जाएगी, वैल्यू आ जाएगी। और जब vapour pressure solution का निकालना है तो ट्राई करो कि इसी फॉर्मूले का यूज़ करो, बिल्कुल सिंपल फॉर्मूला है, डायरेक्ट वैल्यूज पुट करके, ज़्यादा कैलकुलेशन की चक्कर नहीं है इसमें, और डायरेक्ट क्या आ जाएगा आपको इसमें आंसर आ जाएगा। ओके, सो ये था हमारा क्वेश्चन फर्स्ट। ओके, जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर क्या है, calculate the vapour pressure lowering, calculate the vapour pressure lowering caused by addition of, uh, fifty gram of sucrose. देखो हमें यहाँ पे निकालना है calculate the vapour pressure lowering, यहाँ पे रिलेटिव टर्म नहीं आई, यहाँ पर रिलेटिव टर्म नहीं आई, यहाँ पे सिंपल आई कि calculate the vapour pressure lowering. Lowering का मतलब है कि हमें निकालना क्या है, हमें निकालना डेल्टा पी, और डेल्टा पी क्या होता है? डेल्टा पी होता है P naught minus P S. हमें इसको कैलकुलेट करना है। लोवरिंग तो मतलब यही होगा ना, कितना टेम्प-, जो हमारा vapour pressure है वो क्या हुआ, लोअर हुआ, रिलेटिव नहीं निकालना। Clear? Okay, 50 gram of sucrose. अब देखो सुक्रोज तो क्या होगा हमारा, सुक्रोज तो हमारा सोल्यूट होगा, और वाटर, वाटर क्या होगा हमारा, वाटर हमारा सॉल्वेंट होगा। तो जो वाटर है और जो सुक्रोज है, सुक्रोज क्या होगा सोल्यूट, और वाटर क्या होगा हमारा सॉल्वेंट होगा यहाँ पे, ठीक है। तो इसका मतलब है कि जो सोल्यूट का weight that is W two कितना गिवन है, 50 ग्राम गिवन है, ठीक है। और उसका जो मोलर मास है, मोलर मास ऑफ 2 वो कितना है, 342 ग्राम गिवन है। To 500 gram of water, अब वाटर का वेट दे दिया उन्होंने, सो दैट मीन्स डब्ल्यू वन दे दिया, कितना दे दिया ये 500 ग्राम। और वाटर का तो मोलर मास हमें पता है कितना होता है, 18। क्लियर। और हमें, अ, vapour pressure, अ, प्योर वाटर का गिवन है। प्योर वाटर का मतलब है कि हमें क्या गिवन है, हमें पी नोट गिवन है, कितना है ये 23.8 मिलीमीटर ऑफ मरकरी, ठीक है। और हमें P naught minus P S को क्या करना है, कैलकुलेट करना है। क्लियर? ओके। अब देखो मैंने बताया था कि P naught minus P S को हम दो तरीकों से कैलकुलेट कर सकते हैं, आ, या तो हम यहाँ पर ये फॉर्मूले का यूज करें या फिर हम यहाँ पर ये फॉर्मूले का यूज करें, ठीक है। पहले इन दोनों फॉर्मूलों में से एक फॉर्मूले को एलिमिनेट करते हैं, या तो हम इस फॉर्मूले का यूज करें या फिर हम इस फॉर्मूले का यूज करें, ठीक है। मतलब इसका और इसका लगा लो, ठीक है ना। अब देखो इस फॉर्मूले में P naught minus P S है, इस फॉर्मूले में P naught minus P S है, तो दोनों का यूज एक तरह से दोनों से वैल्यू निकल सकती है, ठीक है। ओके, अब देखो यहाँ पर पी नोट है, यहाँ पर क्या है, पी एस है, यहाँ पर पी नोट है, यहाँ पर क्या है, पी एस है। देखो क्वेश्चन के अंदर ना, क्वेश्चन के अंदर हमें पी नोट गिवन है, प्योर वाटर का, प्योर सॉल्वेंट का हमें vapour pressure गिवन है। और यहाँ पर अगर हम इस फॉर्मूले का यूज करें तो यहाँ पे हमें पी एस की जरूरत है, यहाँ पे हमें किसकी जरूरत है, पी एस की जरूरत है, और पी एस हमारे पास है ही नहीं, पी एस नहीं है, तो हम इन फॉर्मूलों का यूज नहीं कर सकते। तो ये फॉर्मूले क्या हो गए, एलिमिनेट हो गए, इन फॉर्मूलों का हम यूज नहीं कर सकते। अब आते हैं इस फॉर्मूले पे, इसमें ये यूज करें या फिर ये यूज करें, यही है ना कि इसमें ये यूज करें या फिर ये यूज करें, आ, दोनों फॉर्मूले सेम है। ये, आ, डाइल्यूट के लिए ये लगेगा, अगर डाइल्यूट नहीं है तो फिर हम इस फॉर्मूले का यूज करें, ठीक है। डाइल्यूट की मैंने आपको हल्की सी कंडीशन बताई थी, 5% से कम हो तो डाइल्यूट में, आ, कंसिडर कर लोगे और सॉल्व कर दोगे, ठीक है। अब देखो डब्ल्यू टू है 50 ग्राम, अराउंड फिगर में आपको निकाल देना है, डब्ल्यू वन है 500 ग्राम, तो अगर आप कंपेयर करोगे तो ये तो, अ, 10% के अराउंड आ रहा है, सोलवेंट के कंपैरिजन में कर रहा हूँ तो मैं अभी मैं सोलवेंट कंपैरिजन कितना आ रहा है, ये 10% आ रहा है ये, ठीक है ना। अ, तो फिर, अ, यहाँ पे डाइल्यूट वाला जो फॉर्मूला है वो यूज़ नहीं करोगे, तो इस फॉर्मूले का आप यूज़ नहीं करोगे। कौन सा फॉर्मूला यूज़ करोगे, सिर्फ आपके पास यही ऑप्शन है, इसी फॉर्मूले का आप क्या कर सकते हो, यूज़ कर सकते हो। समझ आ गया कैसे करना है। इस फॉर्मूले का तो यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पे पी एस है, पी एस हमारे पास है ही नहीं। इनमें से इस फॉर्मूले का यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि डाइल्यूट नहीं है ये इतना, तो हम इस फॉर्मूले का यूज़ करेंगे। क्लियर। तो फॉर्मूला क्या हो गया हमारा, फॉर्मूला हो गया हमारा P naught minus P S अपॉन में P naught is equal to is equal to क्या है, एन टू अपॉन में N one plus N two is equal to N two upon N one plus N two. बस कुछ नहीं करना, पी नोट गिवन है, इनकी वैल्यू निकालनी है, पी नोट गिवन और इसकी क्या करनी है, वैल्यू निकालनी है, ठीक है। अब देखो पहले निकालते हैं एन टू, एन टू क्या है, एन टू क्या होगा, गिवन मास अपॉन में मोलर मास, गिवन मास कितना है फिफ्टी, मोलर मास कितना है three forty two, N one, N one में गिवन मास कितना है फाइव हंड्रेड और मोलर मास कितना है एटीन है, ठीक है। तो यहाँ से एन टू आ गया और ये एन वन आ गया। फॉर्मूले के अंदर पुट कर दो बस, फिर तो आंसर ही आ जाएगा आपका। P naught minus P S is equal to N two कितना है फिफ्टी अपॉन में थ्री फोर्टी टू अपॉन में फिफ्टी अपॉन में three forty two plus N one कितना है फाइव हंड्रेड अपॉन में एटीन, फाइव हंड्रेड अपॉन में एटीन, और इंटू में जब करोगे तो पी नोट आ जाएगा इधर, इंटू में करोगे तो पी नोट इधर आएगा ना, और पी नोट की वैल्यू कितनी है ट्वेंटी थ्री पॉइंट एट है, पी नोट की वैल्यू कितनी है ट्वेंटी थ्री पॉइंट एट है ये वैल्यू, ठीक है। तो यहाँ से पूरी वैल्यू को सोल्व करना, वही है कि इसको ना आप यहीं पे सोल्व कर लेना वैल्यूज़ को, और फिर आप यहाँ पे इसको लिख लेना, ठीक है। तो मैं आपको आंसर बता दूँ, आंसर कितना है इसका, P naught minus P S, इसको हम डेल्टा ऑफ पी भी लिख सकते हैं, जो इसका आंसर है वो है zero point one two four millimetre of mercury, zero point one two four millimetre of mercury, ये क्या आपका आंसर है, ठीक है। कैलकुलेशन कर लेना, सोल्व करके आपका ये इसके अप्रोक्स आंसर आ जाएगा। समझ आ गया ना कौन से फॉर्मूले का कैसे यूज करना है, बस यही आपको आना चाहिए। बाकी तो क्वेश्चंस के अंदर क्या है, वैल्यूज पुट करो और आंसर को कैलकुलेट करो, ओके। तो जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर क्या है कि the vapour pressure of pure benzene at a certain temperature is this, कि हमें बेंजीन का क्या गिवन है, प्योर बेंजीन का vapour pressure गिवन है, ठीक है। उसके अंदर हमने कोई नॉन वोलेटाइल सोल्यूट को हमने ऐड किया, उसका वेट हमें गिवन है, ठीक है। तो पहले लिख लेते हैं कि हमें क्या क्या गिवन है। देखो सबसे पहले हमें प्योर बेंजीन का गिवन है, इसका मतलब है कि बेंजीन वहां पे क्या हुआ, सॉल्वेंट हुआ, बेंजीन क्या हुआ वहां पे, सॉल्वेंट हुआ। So P naught, P naught कितना गिवन है, six forty millimetre of mercury. A non volatile solid, उसका वेट कितना है, तो नॉन वोलेटाइल सॉलिड का मतलब है कि वो तो क्या हुआ, सॉल्यूट हुआ, तो हमें सॉल्यूट का वेट गिवन है, दैट मीन्स हमें डब्ल्यू टू गिवन है। देखो अगर आपको क्वेश्चंस में प्रॉब्लम है तभी आप इसको देखो, वरना तो वीडियो को पॉज करो और जो क्वेश्चंस है क्वेश्चंस को क्या करो अपने आप सॉल्व करो, बाद में क्या करो आंसर को मैच करो। बेस्ट वे तो यही है करने का, ठीक है। फिर भी अगर डाउट है तो क्वेश्चंस को देख लो। और डब्ल्यू टू कितना गिवन है, वो गिवन है two point one seven five gram, two point one seven five gram is added to thirty nine gram of benzene, is added to thirty nine gram of benzene. Benzene का वेट गिवन है, कितना गिवन है वो, थर्टी नाइन ग्राम गिवन है, थर्टी नाइन ग्राम गिवन हमें, ठीक है। The vapour pressure of solution, अच्छा vapour pressure solution का भी गिवन है हमें, कितना है वो? 600 मिलीमीटर ऑफ मरकरी। देखो यहाँ पे भी देख सकते हो कि जो सॉल्वेंट है, सॉल्वेंट का 640 है, सॉल्यूशन का क्या है? 600 है, मतलब कम होना चाहिए। ये आपने ध्यान रखना है कि जो सॉल्यूशन का vapour pressure है वो हमेशा सॉल्वेंट से कम होना चाहिए। अगर कहीं पे आपको, अगर आपको आंसर निकालना है, लेट्स से कि vapour pressure solvent गिवन है, सॉल्यूशन निकालना है आपको, तो ध्यान रखना है आपको जो सॉल्यूशन है वो, अ, सॉल्वेंट से कम आना चाहिए वो, ठीक है। और हमें क्या करना है, calculate the molar mass of solid substance, that means हमें एम एम टू निकालना है, सॉल्यूट का निकालना है ना हमें मोलर मास। और बेंजीन है, बेंजीन का फॉर्मूला तो हमें पता है, बेंजीन का फॉर्मूला क्या होता है, सी सिक्स एच सिक्स, तो कितना आएगा इसका, आ, six into twelve plus six, कितना आ जाएगा यहाँ पे, सेवेंटी एट आ जाएगा, ठीक है। हमें ये निकालना है, ओके। अब देखते हैं कि हमें किन किन फॉर्मूलों का हमें, अ, यूज करना है और कौन कौन से फॉर्मूले हमें एलिमिनेट करने हैं। देखो पहली बात तो मोलर मास निकालना है, तो मोलर मास के लिए देखो या तो ये कैटेगरी डिवाइड कर रखी है मैंने, या तो ये कैटेगरी यूज कर लो या फिर ये कैटेगरी यूज कर लो, या तो ये कैटेगरी यूज करो या फिर ये कैटेगरी यूज करो। अब देखो इस कैटेगरी के लिए क्या हमारे, हमें, हमारे पास सब कुछ गिवन है, हमें पी नोट गिवन है, हमें पी एस गिवन है, हमें पी एस भी हमें गिवन है, पी एस भी हमें गिवन है, और यहाँ से हम इजिली, अ, सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। इससे तो हम निकाल ही सकते हैं, इससे तो हम कोई भी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो वही है कि अगर हमें vapour pressure solution का भी गिवन है तभी आप इस फॉर्मूले को यूज कर पाओगे, अदरवाइज नहीं कर पाओगे। जैसे हमने लास्ट क्वेश्चन में देखा कि हम इस फॉर्मूले का यूज नहीं कर पाए, क्यों? क्योंकि हमें vapour pressure solution का नहीं गिवन था, बट इस बार गिवन है हमें, ठीक है। तब हम इस फॉर्मूले का यूज वहां पर कर सकते हैं, ओके। तो फॉर्मूला क्या हो गया हमारा, फॉर्मूला हो गया P naught minus P S upon में P S is equal to N two by N one है, इज इक्वल टू क्या, N two by N one. अब N two by N one को मैं लिख रहा हूँ, अ, डब्ल्यू टू अपॉन में molar mass of two upon में डब्ल्यू वन अपॉन में मोलर मास ऑफ वन, ठीक है। मैं इसको इस तरह लिख रहा हूँ। फिर मैं इसको रीअरेंज करूंगा, रीअरेंज करने पे क्या आएगा, P naught minus P S upon में P S is equal to W two upon में molar mass of two into में मोलर मास ऊपर जाएगा और डब्ल्यू वन क्या आएगा वो नीचे आ जाएगा यहाँ पे। क्लियर है? सारी की सारी वैल्यूज पुट कर दो और आंसर क्या कर लो, कैलकुलेट कर लो। देखो पी नोट कितना गिवन है 640, पी एस कितना गिवन है 600, पी एस कितना गिवन है 600, डब्ल्यू टू, डब्ल्यू टू कितना है 2.175, मोलर मास ऑफ 1 कितना है 78 है, अपॉन मोलर मास ऑफ 2 ये तो निकालना है हमने, और 1 कितना है डब्ल्यू वन, और डब्ल्यू वन है हमारे पास 39, डब्ल्यू वन कितना है 39 है यहाँ पे, ठीक है। तो इसको रीअरेंज कर लो, इसको यहाँ पे, अ, कट करोगे तो यहाँ पे कितना आएगा 2 आ जाएगा। इसको यहाँ पे ले जाओ, बाकी सारे टर्म्स को वहां पर लेके जाओ, ठीक है। देखो यहाँ पे एक बार हमें निकालना है molar mass of टू, इसको तो मैं यहाँ पे ले गया, ठीक है, यहाँ पे कितना आएगा फोर्टी आएगा और यहाँ पे क्या सिक्स हंड्रेड, तो सिक्स हंड्रेड जाएगा यहाँ पे। So two point one seven five into में टू इंटू में सिक्स हंड्रेड अपॉन में सिक्स फोर्टी माइनस सिक्स हंड्रेड, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा फोर्टी आ जाएगा, ठीक है। तो पूरी वैल्यू को सोल्व कर लेना, मैं आपको बता रहा हूँ, इसको पूरे को सोल्व कर लेना। पूरे को सोल्व करके जो आपका आंसर आएगा वो सिक्सटी फाइव के अप्रोक्स आएगा, सिक्सटी फाइव पॉइंट टू फाइव इसके यहाँ इसके अप्रोक्स आएगा आपको जो आंसर आएगा, ठीक है। पूरी वैल्यू को सोल्व कर लेना, पूरी वैल्यू को सोल्व करने के बाद जो आपका आंसर है वो सिक्सटी फाइव पॉइंट टू फाइव आ जाएगा, ठीक है। तो वही बात है कि अगर आप पहले देखना है कि क्या आप इस फॉर्मूले का यूज़ कर सकते हो, क्या आप इस फॉर्मूले का यूज़ कर सकते हो। अगर आप इस फॉर्मूले का यूज़ कर सकते हो तो आपने यही फॉर्मूला यूज़ करना है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमें नेग्लेक्ट करने की जरूरत ही नहीं पड़ी कुछ भी, और हमारा आंसर भी क्या आ गया, सिंपल, मतलब कैलकुलेशन भी सिंपल हो जाती है, ठीक है। यहाँ पे करोगे तो कैलकुलेशन थोड़ी सी सिर्फ ज़्यादा आपको करनी पड़ेगी, ठीक है। पर पहले देखना है क्या इस फॉर्मूले से आंसर आ सकता है, तभी आपने यूज़ करना है, नहीं आ सकता फिर आपने इस पे जाना है। ओके, सो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड। ओके, जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर क्या है, what mass of non volatile solute needs to be dissolve. ये बोल रहा है कि what mass of non volatile solute needs to be dissolved in hundred gram of water, hundred gram of water in order to decrease the vapour pressure of water by twenty five degree, twenty five percent. What will be the molality of solution. हमें मोलैलिटी निकालनी है सॉल्यूशन की, ठीक है। देखो आ, सबसे पहले हमें क्या गिवन है, हमें गिवन है हंड्रेड ग्राम ऑफ वाटर। हमें क्या गिवन है, हंड्रेड ग्राम वाटर गिवन है। तो वाटर तो क्या होगा हमारा, वाटर तो हमारा सॉल्वेंट होगा, ठीक है। तो हमें मतलब हमें डब्ल्यू वन गिवन है, कितना है वो, वो है हमारा हंड्रेड ग्राम है। डब्ल्यू वन है वो कितना है, वो हंड्रेड ग्राम हमें वो गिवन है। क्लियर, ओके। और साथ में हम बोल रहे हैं कि मोलैलिटी निकालनी है सॉल्यूशन की, तो हमें मोलैलिटी को कैलकुलेट करना है। क्लियर। अब देखो ये बोल रहा है कि जो हमारा vapour pressure है ना, अगर आपकी स्टेटमेंट पढ़ो, vapour pressure of water by twenty five percent, कि जो हमारा vapour pressure है वो क्या हो गया, डिक्रीज हो गया। ट्वेंटी फाइव परसेंट क्या हो गया, वो डिक्रीज हो गया। मतलब जितना भी इनिशियल था, इनिशियल से जैसे हमने उसके अंदर सॉलिड को ऐड किया तो vapour pressure क्या हो गया, ट्वेंटी फाइव परसेंट डिक्रीज हो गया। ट्वेंटी फाइव परसेंट क्या हो गया, डिक्रीज हो गया। देखो अब हम इसमें यहाँ पे क्या करने वाले हैं, जो हमारा vapour pressure है वो कितना डिक्रीज हुआ है, ट्वेंटी फाइव परसेंट डिक्रीज हो गया। क्या डिक्रीज हो गया, हमारा vapour pressure डिक्रीज हो गया, ठीक है। देखो अगर मैं लेट कर लूं कि जो, जो हमारा पी नोट है वो कितना है, हंड्रेड है। मैं लेट कर लिया कि जो हमारा पी नोट है, पी नोट कितना है, हंड्रेड है। कोई भी यूनिट ले लो, हंड्रेड मिलीमीटर ऑफ मरकरी ले लो, ठीक है। तो मैं लेट कर लिया कि जो मेरा प्योर वाटर है, प्योर वाटर का हंड्रेड था, अब ट्वेंटी फाइव परसेंट डिक्रीज हो गया, ट्वेंटी फाइव परसेंट क्या हो गया, डिक्रीज हो गया। तो सोल्यूशन का कितना बचा, 75, यही तो इसका मतलब हुआ ना, ठीक है। अगर आपको इस तरह से vapour pressure इतना डिक्रीज हो गया, कुछ नहीं करना, प्योर सॉल्वेंट का 100 लेट कर लो। मैंने प्योर का कितना कर लिया, 100 लेट कर लिया, 25% क्या होगा, डिक्रीज हो गया, डिक्रीज होने पे कितना आएगा, 75 आएगा, डिक्रीज होने पे कितना आएगा वो 75 आएगा वो, ठीक है। तो इनिशियल 100 था, बाद में कितना होगा, 75 हो गया। मेरे को निकालनी है मोलालिटी। देखो सिंपल सी बात है, अगर सब कुछ गिवन है तो इसी फॉर्मूले पे जाना है आपने। पी नोट गिवन है, पी एस गिवन है, पी एस गिवन है, सब कुछ गिवन है, और क्या निकल जाएगा यहाँ से, एम निकल जाएगा यहाँ से, मोलालिटी यहाँ से आप इजीली कैलकुलेट कर सकते हो। क्लियर? तो पुट करो फॉर्मूले के अंदर। फॉर्मूला क्या है हमारा, P naught minus P S upon में P S is equal to molality into में molar mass of solvent upon में 1000, यही फॉर्मूला है। मोलालिटी निकालनी है तो पी नोट पहले पुट करो, पी नोट कितने 100 माइनस सेवेंटी फाइव अपॉन में seventy five is equal to molality into में molar mass of solvent, water है तो वाटर का मोलर मास कितना है, हमें पता है कि 18 है वो, तो 18 अपॉन में 1000, 18 अपॉन में 1000, ठीक है। तो यहाँ से आप मोलालिटी निकालोगे तो मोलालिटी क्या आएगी, बाकी सारे टर्म्स यहाँ, यहाँ पे कितना आएगा 25 और यहाँ पे कितना आएगा 25 अपॉन में आएगा 75, ठीक है। और 1000 ऊपर जाएगा और नीचे क्या आएगा 18 आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा वन बाई थ्री और यहाँ पे आपको पता है कि 55.55 आएगा, ठीक है। तो जो आपका आंसर है वो 18.5 के 18.52 के अप्रोक्स आ जाएगा, 18.52, ठीक है ना। 55.55 को 3 से डिवाइड करोगे तो 18.52 आ जाएगा। तो यही आपकी क्या होगी, मोलालिटी होगी, ठीक है। तो वही बार, वही बात मैं इस क्वेश्चन में बोल रहा हूँ आपको, पहले इन्हीं फॉर्मूलों को देखना, अगर आप इन फॉर्मूलों को यूज़ कर सकते हो, ठीक है ना, अगर आप इन फॉर्मूलों को यूज़ कर सकते हो तो आपने यही फॉर्मूले यूज़ करने हैं। हाँ, अगर इन, इन फॉर्मूलों से नहीं बन रही बात तब आपने इस फॉर्मूले के पास जाना है, क्लियर, क्योंकि इस फॉर्मूले से आपको पता है कैलकुलेशन बहुत आसान है, सिंपल वैल्यूज पुट करो क्या आ जाएगा हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है, समझ आया। ट्वेंटी फाइव परसेंट डिक्रीज हो गया तो मैंने 100 ऐड कर लिया तो सोल्यूशन कितना आ गया, 75 आ गया। 25% तो क्या हो गया, कम हो गया ना, फॉर्मूला के अंदर वैल्यू पुट करी और क्या आ गया हमारा आंसर आ गया, क्लियर। सो ये है हमारा क्वेश्चन 4। जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर क्या गिवन है, at 298 kelvin the vapour pressure of H two is this. हमें वो vapour pressure given H two होगा। Calculate the vapour pressure of 5% aqueous solution urea. हमें 5% यूरिया सॉल्यूशन गिवन है, एक्वस सॉल्यूशन गिवन है, और हमें क्या करना है, vapour pressure solution का कैलकुलेट करना है, क्लियर। देखो सबसे पहली बात तो हमें vapour pressure solution का निकालना है, done. Calculate the vapour pressure of 5% aqueous solution of urea, done. और हमें vapour pressure सॉल्वेंट का गिवन है, प्योर, प्योर वाटर कितना है वो 23.5 seven five millimetre of mercury, ठीक है। अब देखो जो यूरिया है ना वो फाइव परसेंट एक्वस सॉल्यूशन है, फाइव परसेंट एक्वस सॉल्यूशन हमें गिवन है। अब देखो फाइव परसेंट एक्वस सॉल्यूशन का मतलब क्या है कि आ, ये तो हमें फाइव परसेंट एक्वस सॉल्यूशन है, तो यहाँ पे मैं बोलना थोड़ा ना है कि बाय मास है, बाय वॉल्यूम है या मास बाय वॉल्यूम है। तो अगर हमें कुछ भी नहीं बोला हुआ तो हम क्या करेंगे, बाय मास लेके चलेंगे, ठीक है। इसका मतलब है कि five gram urea present in hundred gram of solution, इसका मतलब तो यही है ना कि फाइव परसेंट का क्या मतलब है कि फाइव ग्राम यूरिया है कितने में है, हंड्रेड ग्राम ऑफ सॉल्यूशन में, ठीक है। सो दैट मीन्स यूरिया क्या है, यूरिया है हमारा सोल्यूट है, तो डब्ल्यू टू आ गया कितना आ गया, फाइव आ गया, डब्ल्यू टू आ गया कितना आ गया, फाइव आ गया। डब्ल्यू वन सोल्यूशन का वेट कितना है, हंड्रेड है, हंड्रेड में से फाइव माइनस करोगे तो सॉल्वेंट का वेट आ जाएगा, वो कितना आएगा, नाइन्टी फाइव आएगा, नाइन्टी फाइव ग्राम आएगा, ठीक है। ओके, अब देखो आ, हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है vapour pressure of solution निकालना है, ठीक है। देखो मैंने आपको पहले बताया था कि अगर आपको vapour pressure solution का निकालना है तब आपको कुछ नहीं फॉर्मूला यूज करना, बिल्कुल जो हमारा सबसे फर्स्ट फॉर्मूला है इस फॉर्मूले का यूज करना है, ठीक है। तो P S is equal to X one into में P naught, P S is equal to X one into में पी नोट गिवन है, ठीक है। पी नोट हमें वैल्यू गिवन है, गिवन है, एक्स वन हमें निकालना है, एक्स वन क्या है, एक्स वन है मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्वेंट, ठीक है। तो हमें नंबर ऑफ मोल्स निकालने पड़ेंगे। अब देखो यूरिया है, पहले बताऊं वाटर, वाटर का मोलर मास कितना होता है, वाटर का तो होता है एटीन। अब यूरिया, यूरिया क्या है हमारा N H two C O N H two, urea का मोलर मास निकाल लो, आ, दो नाइट्रोजन है तो एक का फोर्टीन, टू का कितना होएगा टू इंटू फोर्टीन, हाइड्रोजन कितने हैं चार है, सो वन इंटू फोर, कार्बन कितना है एक है ट्वेल्व, ऑक्सीजन कितना है सिक्सटीन, ठीक है। तो पूरे को सोल्व करके कितना आएगा यूरिया का मोलर मास, वो आ जाएगा सिक्सटी आ जाएगा, यूरिया का मोलर मास कितना आएगा वो सिक्सटी आएगा, ठीक है। ओके, यहाँ से अगर हम एन टू निकालेंगे, एन टू कितना आएगा, एन टू का होता है गिवन मास अपॉन में molar mass, five by sixty that is one by twelve. N one कितना आएगा, एन वन क्या है हमारा डब्ल्यू वन अपॉन में मोलर मास नाइन्टी फाइव बाई में एटीन, ठीक है। तो ये वैल्यू आ गई आपकी। कुछ नहीं करो, फॉर्मूले के अंदर जस्ट पुट करना है हमने, P S is equal to X one क्या होगा, एन वन अपॉन में N one plus N two into में पी नोट, ठीक है। एन वन क्या है, एन वन आया हमारा नाइन्टी फाइव बाई एटीन, यहाँ से भी एन वन कितना आएगा ninety five by eighteen plus N two कितना आया, वो आया वन बाई ट्वेल्व, और इन टू में क्या आ गया पी नोट, पी नोट कितना है twenty three point seven five millimetre of mercury आ गया यहाँ पे, ठीक है। पूरी वैल्यू को सॉल्व कर लेना, पूरी वैल्यू को सॉल्व करने के बाद आपके पास क्या आएगा, vapour pressure ऑफ सॉल्यूशन आएगा, ठीक है। देखो अब मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर आपके पास जैसे ऑप्शंस गिवन है, आपके पास जो vapour pressure सॉल्वेंट का है वो कितना है ट्वेंटी थ्री पॉइंट सेवन फाइव, जो सॉल्यूशन का आएगा ऑब्वियसली इससे क्या आएगी वैल्यू कम आएगी, इससे वैल्यू क्या आएगी कम आएगी। अब क्योंकि यूरिया कम है तो वैल्यू भी ज़्यादा फर्क नहीं होगा, ठीक है। तो जिसका आंसर है, इसका आंसर क्या आएगा, इसका वो आएगा twenty three point three eight millimetre of mercury आएगा, ठीक है। पूरे को सॉल्व करना, सॉल्व करने के बाद आपके पास ये वैल्यू आ जाएगी। थोड़ी सी कैलकुलेशन करनी पड़ेगी आपको, ठीक है। तो वही मैं बता रहा हूँ कि आपको जैसे ऑप्शंस गिवन है, ऑप्शंस के अंदर vapour pressure solution का निकालना है और सॉल्वेंट का गिवन है, तो सॉल्यूशन का हमेशा सॉल्वेंट से क्या होगा, कम होगा, ठीक है। तो अगर कभी भी आपको vapour pressure solution का निकालना है, सॉल्यूशन के लिए आपने हमेशा कौन सा फॉर्मूला यूज करना है, इस फॉर्मूले का यूज करना है। बच्चे इस फॉर्मूले को ही भूल जाते हैं, बाकी सारे फॉर्मूले याद रहेंगे उनको, ये फॉर्मूला याद नहीं रहेगा, भाई ये भी फॉर्मूला एग्जिस्ट करता है, ठीक है। बाकियों से भी हो जाएगा, इससे भी हो जाएगा क्वेश्चन ये, ठीक है। बट भाई ये कि इसमें थोड़ी सी कैलकुलेशन आपको ज़्यादा करनी पड़ेगी, इसमें कैलकुलेशन क्या हो रही है, कम करनी पड़ रही है, ठीक है, क्योंकि ये फॉर्मूला भी इसी फॉर्मूले से ड्राइव होके ही आया है, ठीक है। तो सबसे सिंपलेस्ट फॉर्मूला आपने यूज करना है उसका। ओके ओके, जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर हमें क्या गिवन है, the vapour pressure of pure benzene at 50 degree Celsius this. हमें vapour pressure benzene का गिवन है, हमें किसका गिवन है, vapour pressure pure benzene का गिवन है, ठीक है। ये बोला कि how many moles of non volatile solute per mole of benzene are required to prepare a solution of benzene having vapour pressure this, ठीक है। देखो ये बोल रहे हैं कि जो आ, पहले देखो गिवन क्या है यहाँ पे, हमें vapour pressure pure benzene का गिवन है, कितना है वो 268 मिलीमीटर मरकरी, कितना गिवन है 268 मिलीमीटर मरकरी, ठीक है। अब देखो ये बोल रहे हैं कि how many moles of non volatile solute, ध्यान से पढ़ना है स्टेटमेंट को, how many moles of non volatile solute. देखो नॉन वोलेटाइल सोल्यूट के मोल्स क्या होंगे, N2 होंगे। How many moles of non volatile solute per mole of benzene, per mole of benzene मतलब हमें N2 निकालना है, N2 per mole of N1, हमें ये कैलकुलेट करना है। देखो ध्यान से पढ़ो इसको, how many moles of non volatile solute, non volatile solute क्या होगा हमारा, सोल्यूट क्या होगा, N2 होंगे, पर मोल ऑफ बेंजीन, पर और बेंजीन क्या होगा हमारा, सॉल्वेंट है, ठीक है। सो इसका मतलब है कि जो हमें निकालना है, हमें निकालना है N2 by N1 निकाल दो, हमें क्या निकालना है N2 by N1, क्योंकि उसी के जो number of moles of solute per mole of solvent क्या निकलेंगे, वो N2 by N1 निकलेंगे। क्लियर। सो इन शॉर्ट आपको N2 by N1 calculate करना है, ठीक है। और जो vapour pressure solution का वो कितना है, 167 मिलीमीटर ऑफ मरकरी, कितना गिवन है, 167 मिलीमीटर ऑफ मरकरी हमें वो गिवन है, और पी नोट हमें गिवन है, ठीक है। देखो हम कौन से फॉर्मूले का यूज करेंगे, ऑब्वियसली सबसे पहले हम इस फॉर्मूले का यूज करेंगे। अगर हम इस फॉर्मूले का यूज कर सकते हैं तो इसी फॉर्मूले से हम क्वेश्चन को सोल्व करेंगे, इनको हम बाद में देखते हैं, ठीक है। हाँ, इस फॉर्मूले के अंदर सब कुछ हमें गिवन है तो फॉर्मूले का हम यूज कर सकते हैं, ठीक है। सो फॉर्मूला क्या है, P naught minus P S upon में P S is equal to N two by में एन वन, ठीक है। पी नोट, पी नोट की वैल्यू कितनी है, 268, पी एस की वैल्यू कितनी है? वन सिक्सटी सेवन अपॉन में पी एस की वैल्यू कितनी है? वन सिक्सटी सेवन, ठीक है। So N two by N one value कितनी आएगी? Two sixty eight minus one sixty seven, one zero one upon में वन सिक्सटी सेवन, ठीक है। तो वैल्यू आ जाएगी हमारी अप्रोक्स जीरो पॉइंट सिक्स। वैल्यू कितनी आएगी? अप्रोक्स जीरो पॉइंट सिक्स। मतलब एक मोल ऑफ सॉल्वेंट के पीछे पॉइंट सिक्स मोल किसके हैं? सॉल्यूट के हैं। एक मोल सॉल्वेंट के पीछे पॉइंट सिक्स मोल किसके हैं? वो हमारे, अ, सॉल्यूट के हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन सिक्स, ठीक है। तो इस तरह से आपने सारे क्वेश्चंस को सोल्व करना है। सबसे पहले तो फॉर्मूलाज देखने की कौन से फॉर्मूले का यूज कहाँ होगा वो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। vapour pressure solution का निकालना है तो ये फॉर्मूला यूज करना है। अगर इन फॉर्मूलों से बात बनती है तो इन फॉर्मूलों का यूज करना है सबसे पहले। इनसे बात नहीं बन रही तब इन फॉर्मूलों पे जाना है। इनमें भी देखना है कि डाइल्यूट है तो फिर ये करना है, अगर डाइल्यूट नहीं है तो फिर आपने इस फॉर्मूले का यूज करना है, ठीक है। तो जो गिवन है, जो निकालना है, उसके अकॉर्डिंग आपने क्या करनी है, आपने उसके अकॉर्डिंग क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। Okay, so that's all from my side.